सरे वीचें कोई कि फ्राइसक की बात करें तो अच्छा- ओंडरी में देखने को मिला है उल्मॉस से-ण पर्शन का पंप देखने को मिला है प्राइज में प्राइज मोडेश के बारेहोगा करें कहां पर आपको uros22 करivent करना चाहिए। कहां पर इसमें एक support है इस सारी चीजों के बारे में बात करेंगे इससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX डाउनलोड नहीं किया तो जल्दी से CoinDCX डाउनलोड करें को कि इसमें मिला 100 रुपय का Bitcoin है साइन बोनस और दोस्तों को रेफर करके भी आप Bitcoin कर सकते हैं तो अच्छे कासे विचन कोई की अभी जो प्राइस है वह ओल्मोस्ट 13 सेंट से उपर चल रही है और यहाँ पर अभी यहाँ पर बात करें कल की डेट में शाम को तो यहाँ पर 13 सेंट से उपर गई थी वह तोड़ा सा हमें देखने को मिला था तो वंडे के चार्ट में देखे तो लगातार तीन दिनों से अच्छी खासी मुमेंट हमें मार्केट के हिसाब से इसमें मुमेंट अच्छा खासा बुलिश मुमेंट देखने को मिला है वो लगातार तीन ग्रीन केडल हमें देखने को मिलें अच्छी से उपर 11 से उपर 11.4 तक 11.5 तो इसमें एक अच्छा खास सपोर्ट देखने को मिलेगा तो आपकी अगर बाइंग इस से उपर है या चाहे नीचे कहीं पर भी है लेकिन मार्केट अभी बुलिश है और इस रेंज से नीचे यह नहीं जाने वाला है और इस से उपर हैगा अग बहुत करेक्शन देखने को मिलता है तो यह इस रेंज तक आ सकता है यहां पर अच्छे का साथ ब्रेकर तक 14 से उपर 14 से लेकिन लेकिन उल्मॉस्ट पॉइंट 141 से लेकिन 142 तक 141 पर इसको एक रिशस्टेंस करने को मिलेगा यह रिश्टर आगर विवेकर करता है और यह ब्रेक होता है यहां पर थोड़ आ सा इसको इस रेंज से एक रिट्रेस्मेंट देखने को मिला था उसके बाद अभी वापिस अच्छी खासी में उच्छाल देखने को मिली है और प्राइस जो हे वह अगर आज की केंड़ क्लोजिंग हो चाहे कल की केंड़ क्लोजिंग हो अगर ये 14 से उपर करता है तो यह अपना जो प्रिवियस आई ये इसको ब्रेक करने की कोशिश करेगा यहां पर उसके ब बात करें तो अल्मोस्ट 27 सेंट है और अगर अनर में बात करें तो अल्मोस्ट टूटी टूटी थ्री आयना इसका आल टाइम हाई है और अभी 10 से उपर इसका 10.5 इसकी प्राइस चल रहे है तो weekly अगर केंडेंट की बात करता दो लगाता रही है यह अबाईbres experts कर सकते हैं in लुटRO, रेंच ब्रेंचे पर आता है अगर यह कारई कर सकते हैं की रेंज की बात करकीomy resource कहों आप सकते हैं से लाउड की एक करना बात करू है अगर एज़र्डर में बहे बात करू Greece तो आपको थोड़ से 15% के प्रोफिट के लिए वेट करना चाहिए क्योंकि यहां पर देखिए इसने यहां पर अभी फिशली जो केंडल फोरावर वाली केंडल थी यह 13.60 पर पहुंची थी तो इससे थोड़ा सा उपर जाएगा यह और महां से चाहे रेट्रेस्मेंट देख उसको ब्रेक करने के बाद आप नेक्स्ट प्रीवियस हाई अगर ब्रेक करता है प्रीवियस हाई के पास अगर इसको रेट्रेस्मेंट देखने को मिलता है तो आप से लाउट कर सकते हैं और अगर प्रीवियस हाई के बाद अच्छे खास वाल्यूम से उठता है तो वह सकत है और आपको बताई दिया और यहां पर आपको बाइंग रेंज बता दी मैंने अल्मोस्ट ट्वेल सेंट पर एक आप बाइक कर सकते हैं तो आप बाइक कर सकते हैं 12.4 तक आप देख सकते हैं यह रेंज है अल्मोस्ट 11.6 से लेकर उल्मोस्ट 11.6 से लेकर 12.4 तक आप देख सकते हैं वह आप पोर्टफलियो डाइबर्सी बाइब कर सकते हैं 15% का मैं जिसकी मैंने आपको बताया है कि 50% आपको लेना है और उसे नीचे आता फिर 50% का लेना है दूसरा क्रिप्टों में बाइब और से अब अब नहीं नहीं लगाना है जितना आप जहल पाएं जितना अगर यह चला भी जाता आपके घॉल्मोस्ट अगर यहां पर में स्पाउट और फ्योचर वाले बात नहीं करता हूं तो जाने के तो कोई बात होती नहीं है मैं आपको बताया 5-6 मेने के वर्डिंग आपके बास तो आपको बिल्कुल भी लोस नहीं होगा तो यह चीज का दियान रखें यहां पर हम कोई सब्सक्राइब कर ले थैंक्यू